Hello everyone, welcome to the third video of this series. तो अभी तक हमने चार चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए हैं, जिसमें हमने प्री हिस्टोरिक पीरियड और हड़प्पा सिविलाइजेशन के बारे में देखा था। थर्ड चैप्टर में हमने वैदिक पीरियड के लोगों के इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल और सोशल लाइफ के बारे में जाना था। हमने ये भी देखा था कि लेटर वैदिक पीरियड के आते आते बहुत सारी कुरीतियाँ बढ़ चुकी थीं, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा रिजिड हो चुका था और इन्हीं सोशल रिलीजियस रिफॉर्म के लिए जैनिज़्म और बुद्धिज़्म का राइज हुआ था। हमने ये देखा था कि बहुत सारे जो राजा थे उन्होंने जैनिज़्म और बुद्धिज़्म को एक्सेप्ट किया था। तो आज हम इन्हीं किंग्स और इनके किंगडम्स के बारे में पढ़ेंगे। तो chapter five and six is about rise of kingdom and Kushan empire. So आगे बढ़ने से पहले मैं बताना चाहती हूँ आप लोगों को कि अगर आपको इन वीडियोस का पीडीएफ चाहिए या फिर एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई पर्सनल गाइडेंस चाहिए तो आप हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप यूपीपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसके लिए प्रीलिम्स और मेंस के लिए पेड ग्रुप मौजूद हैं, जहां पे आपको स्टडी मटेरियल और टेस्ट सीरीज़ प्रोवाइड करी जाएंगी। और फर्दर क्वेरीज के लिए आप इन कॉन्टेक्ट्स में बात कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं फिफ्थ चैप्टर की, द राइज ऑफ किंगडम्स। तो वैदिक पीरियड के एंड तक काफ़ी ज़्यादा जो किंगडम्स थे वो चाहते थे कि उनका किंगडम एक्सपेंड हो। क्यों चाहते थे वो अपने किंगडम को एक्सपेंड करना? क्योंकि वो चाहते थे कि उनका एरिया फर्टाइल हो और वहाँ जो मिनरल्स हो वो भी हो और इन सबसे जो उनका रेवेन्यू जनरेट हो वो काफ़ी ज़्यादा हो और वो एक रिच किंगडम बने। तो इसी वजह से जो काफ़ी ज़्यादा जो जनपद होते थे वो आपस में लड़ाई करते थे। तो बहुत सारे जनपद को मिलके बनता है महाजनपद, ठीक है। तो ये माना जाता है कि बुद्धा के पीरियड के दौरान सोलह पावरफुल महाजनपद थे नॉर्थ इंडिया में, ठीक है। तो ये जो किंगडम्स थे इनके राजा कभी-कभी तो हेरिडिटरी होते थे और कभी-कभी राजा को इलेक्ट भी किया जाता था, ठीक है। तो कोसाला, अवंती, वत्स और मगध कुछ पावरफुल किंगडम्स थे और ये आपस में बहुत ज़्यादा लड़ाई करते थे एक दूसरे की पावर को ओवरकम करने के लिए। लेकिन जो अल्टीमेटली जो ये लड़ाई जीता था वो था मगध, ठीक है। तो Magadh was the most powerful mahajanapada. तो हम आज बात करेंगे about the rise of Magadh. तो मगध है बिहार में, आज जो पटना का एरिया है उसको मगध कहा जाता है। तो मगध की तीन बार कैपिटल चेंज हुई थी और जो पहली कैपिटल थी वो थी श्रावस्ती, सेकंड कैपिटल थी राजगीर और थर्ड कैपिटल थी पाटलिपुत्र, ठीक है।
तो यहाँ के जो सबसे पहले राजा थे वो थे बिंबिसार। बिंबिसार थे हर्यंका डायनेस्टी के और इन्होंने काफ़ी ज़्यादा युद्ध करके अपने किंगडम को एक्सपेंड किया था और साथ ही साथ मैरिज अलायंसेस के थ्रू भी इन्होंने अपने किंगडम को एक्सपेंड किया था। बिंबिसार को उनके बेटे ने बंदी बना लिया था और ख़ुद वहाँ के शासक बन चुके थे और उनका नाम था अजातशत्रु। तो अजातशत्रु ने काफ़ी लंबे समय तक कोसाला, अवंती और वैशाली जैसे किंगडम्स के साथ लड़ाई की और अपने किंगडम को और ज़्यादा बढ़ाया था। और उसके बाद जो पाटलिपुत्र का फोर्ट है वो अजातशत्रु ने ही बनवाया है। हर्यंका डायनेस्टी को हराया था शिशुनाग डायनेस्टी ने और फिर शिशुनाग डायनेस्टी का रूल ख़त्म किया था नंदा डायनेस्टी ने। नंदा डायनेस्टी के जो सबसे पहले किंग थे वो थे महापद्म नंदा। नंदा डायनेस्टी ने मगध को पूरे नॉर्थ इंडिया में एक्सपेंड कर दिया था। आप देख सकते हैं मैप को कहाँ पे पटना है अभी, और वहाँ से नॉर्थ इंडिया में एक्सपेंड किया था महापद्म नंदा ने। और महापद्म नंदा ने मगध को विंध्यास से लेके दक्कन तक भी एक्सपेंड किया था। विंध्यास कहाँ पे है? विंध्यास रेंज है मध्य प्रदेश में। तो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंडेशन किया था महापद्मनंदा ने, जो कि थे नंदा डायनेस्टी के। और हमने देखा था कि वैदिक पीरियड में, यानी कि ले, लेटर वैदिक पीरियड में कास्ट डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा था और कहा जाता था कि जो शूद्र होते हैं उनको बस जो अपर थ्री कास्ट है उनको सर्व करना चाहिए। लेकिन जो शिशुनाग और महापद्मानंदा थे, हमने देखा कि ये बहुत ही पावरफुल और बहुत ही अच्छे शासक थे और ये दोनों शूद्र थे, ठीक है। और इसी टाइम पे जो अलेक्जेंडर थे वो इंडिया पे वेस्ट के साइड से हमला करना चाहते थे, लेकिन महापद्मनंदा यानी कि नंदा डायनेस्टी का इतना अच्छा, इतना ज़्यादा पावर देख के वो इनसे डर गए थे और उन्होंने उस वक्त अटैक नहीं किया था। नंदा डायनेस्टी को हराया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। नंदा डायनेस्टी के जो लास्ट शासक थे वो थे धनानंदा और इनको हराया था चंद्रगुप्त ने। ये थे मौर्यन डायनेस्टी के। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने देखो नॉर्थ, नॉर्थ में और सेंट्रल पार्ट में तो नंदा डायनेस्टी ने मगध को काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंड कर दिया था और यहाँ से चंद्रगुप्त मौर्य ने वेस्ट साइड पे मगध को एक्सपेंड किया था, ठीक है। उन्होंने काफ़ी ज़्यादा एरिया वहाँ का एनेक्स करा था वेस्ट साइड का। किससे किया था? ग्रीक से, जो कि, अम, अलेक्जेंडर के अंडर थे। चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस निकेटर को भी हराया था और अफगानिस्तान और गांधारा को भी एनेक्स कर लिया था। तो चंद्रगुप्त मौर्य एक काफ़ी अच्छे लीडर थे, ठीक है। जो मेगास्थनीज हैं, सेल्यूकस निकेटर के एम्बेसडर हैं ये, इन्होंने पाटलिपुत्र में काफ़ी साल रह के एक किताब लिखी थी इंडिका, ठीक है। यहाँ इस किताब में उन्होंने इंडिया के बारे में काफ़ी कुछ बताया था। हमने देखा था कि जैनिज़्म को काफ़ी ज़्यादा राजाओं ने एक्सेप्ट किया था और उसमें से एक राजा थे चंद्रगुप्त मौर्य। तो जैन की रिलीजियस टेक्स्ट में भी ये लिखा गया है कि किंगशिप छोड़ने के बाद चंद्रगुप्त मौर्य ने बुद्ध सॉरी जैनिज़्म को अपना लिया था और उनकी जो डेथ हुई है वो फास्ट लेते लेते हुई है, ठीक है। फास्टिंग की वजह से उनकी डेथ हुई है, कहाँ पे? श्रवणबेलगोला में। तो चंद्रगुप्त मौर्य के बाद उनके बेटे बिंबिसार ने मगध का अंपायर संभाला। उन्होंने 25 साल तक रूल किया और उसके बाद जो राजा आए, बहुत ही महान राजा, वो थे अशोका। अशोक अशोका को ग्रेट लीडर कहा जाता है और वो क्यों कहा जाता है अभी हम पढ़ेंगे उन्होंने क्या-क्या काम किया था अपने कार्यकाल के दौरान। तो अशोका ने एक बहुत ही टेरिबल वॉर लड़ी थी कलिंगा के अगेंस्ट और उस वॉर में काफ़ी ज़्यादा नरसंहार हुआ था, जिसकी वजह से वो काफ़ी दुखी हुए थे बाद में और उन्होंने ये प्लेज लिया था कि आज के बाद वो कभी लड़ाई नहीं करेंगे, कोई युद्ध नहीं करेंगे। बेसिकली उनका हृदय परिवर्तन हो चुका था। तो इसके बाद उन्होंने बुद्धिज़्म को अपनाया था और यहीं से उनकी जो जर्नी थी धर्मा विजया की, वो स्टार्ट हो गई थी। अशोका मानते थे कि जो एक ग्रेट लीडर है उसका काम है अपनी प्रजा की हेल्प करना और उनको सही रास्ता दिखाना। तो बाद में उन्होंने काफ़ी ज़्यादा धर्मशाला और हॉस्पिटल्स का कंस्ट्रक्शन करवाया था। इंसानों के साथ साथ उन्होंने जानवरों के लिए भी मेडिकल असिस्टेंस प्रोवाइड करवाया था। बलि को ख़त्म कर दिया गया था और जो कानून है, जो पनिशमेंट होते थे, उसमें काफ़ी ज़्यादा चेंज किया था। ये चेंज थे ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पे। जो डेथ सेंटेंस है, मौत की सज़ा, उसे भी कम कर दिया था। और अपने धर्म को स्प्रेड करने के लिए उन्होंने पत्थरों पे लिखवाया था धर्मा को, और ये जो धर्मा है इसको रिलीजियस लैंग्वेज में ही लिखवाया गया था। जैसे प्राकृत हो गया, प्राकृत भाषा में लिखाया गया था। नॉर्थ वेस्टर्न साइड में इसको खरोष्टी भाषा में लिखाया गया था और अफ़गानिस्तान में ग्रीक भाषा में लिखाया गया था, ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा धर्मा के बारे में जानें और सीखें। और उन्होंने लोगों की हेल्प करने के लिए धर्म महामात्रास को भी अपॉइंट किया गया था। तो इतने अच्छे काम किए थे अशोका ने और ये पहले एम्परर थे जिन्होंने अपने लोगों के वेलफेयर के लिए काम किया था। धर्म अशोका बुद्धिस्ट बुद्धिज़्म को तो मानते ही थे और इसलिए इन्होंने जो बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट हैं, जो कि कपिल वस्तु, सारनाथ और बोधगया में है, उनको रेनोवेट करवाया और एक्सपेंड करवाया था। उन्होंने बहुत सारे स्तूप और पिलर्स कंस्ट्रक्ट करवाए थे। जो थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल है पाटलिपुत्रा में, उसको अशोका ने ऑर्गेनाइज करवाया था। और बुद्धिज़्म का प्रचार के लिए उन्होंने जो बुद्धिस्ट संन्यासी थे उनको दुनिया के बहुत सारे भागों में भेजा था, बहुत सारी कंट्रीज़ में भेजा था बुद्धिस्ट का, बुद्धिज़्म का प्रचार करने के लिए, ठीक है। उनके बेटे थे महेंद्र, उन्होंने सेलोन में बुद्धिज़्म का प्रचार किया था और बुद्धिज़्म को कहा जाता है कि बुद्धिज़्म को वर्ल्ड रिलीजन बनाने में अशोका का काफ़ी बड़ा हाथ है। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा एफर्ट करे थे बुद्धिज़्म को वर्ल्ड रिलीजन बनाने के लिए। अब बात करते हैं मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन की। तो मौर्य एम्पायर बहुत ही बड़ा एम्पायर था, तो इसीलिए इसके एडमिनिस्ट्रेशन के लिए इसको पांच भागों में बांटा गया था। पहला तो था मेन प्रोविंस जो कि मगध था और मगध का इसका कैपिटल था पाटलिपुत्र। सेकंड था नॉर्थ प्रोविंस, वेस्ट, साउथ और ईस्ट। तो नॉर्थ प्रोविंस का कैपिटल था तक्षशिला, वेस्ट का था उज्जैनी, साउथ का था स्वर्णगिरी और ईस्ट प्रोविंस था का कैपिटल था दोसाली, ठीक है। तो इन पांच प्रोविंसेस में मौर्यन एम्पायर पूरा बटा हुआ था। इसके एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कुछ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स थे और जो हायर ऑफिसर्स थे इनको कहा जाता है महामात्र, ठीक है। और कुछ अदर ऑफिसर्स भी थे जिनको युक्त प्रदेशिकास और एम्बेसडर एंड स्पाइस कहा जाता है। स्पाइस मतलब जासूस। तो जो भी लोग फ्रंटियर को, ठीक है, फ्रंटियर को प्रोटेक्ट करते थे उसे बोलते थे अंध महामात्रास। और जो मॉरल लाइफ, प्रजा की मॉरल लाइफ को देखते थे उन्हें बोला जाता था धर्म महामात्रास। काफ़ी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट भी मौजूद थे उस वक्त। और मेगस्थनीज ने जो उनकी बुक थी इंडिका, उसमें लिखा था कि मगध के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए तीस ऑफिसर्स और छः कमेटी को रखा गया था। और ये जो कमिटीज़ थी, हर कमेटी का डिफरेंट डिफरेंट काम होता था।
मौर्यन एम्पायर का जो जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन था वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट था, लेकिन हम जानते हैं अशोका ने बाद में काफ़ी ज़्यादा रिफॉर्म्स लाए थे इसमें और जो पनिशमेंट है उसमें बहुत सारे चेंजेस लाए थे ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे। लॉज को काफ़ी ज़्यादा चेंज करा गया था, जैसे डेथ सेंटेंस को रिड्यूस कर दिया गया था और पनिशमेंट देने के तरीकों में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आए थे। बृहद्रथ मौर्यन एम्पायर के एक लास्ट किंग थे एंड इनकी हत्या हुई थी पुष्यमित्र के द्वारा and after this the Magadha lost its power. Okay, so this was all about chapter fifth. इसमें हमने मौर्यन एम्पायर के बारे में पढ़ा। नाउ स्टार्ट करते हैं हमारा next chapter, that is about Kushan empire. So India में मौर्यन एम्पायर के बाद जो सबसे पावरफुल एम्पायर था वो था कुषाण्स का। ठीक है, तो कुषाण जो थे वो योजी ट्राइब से बिलोंग करते थे और केडफाइसिस वन ने सबसे पहले कुषाण के किंगडम को इस्टेब्लिश किया था इंडिया के नॉर्थ वेस्ट पार्ट में। इनके बाद केडफाइसिस टू ने पंजाब और इंडस वैली को कंक्वेयर कर लिया था। केडफाइसिस टू की मृत्यु के बाद जो राजा बने थे वो थे कनिष्क। कनिष्क को कुषाण का सबसे पावरफुल किंग माना जाता है। वो पाटलिपुत्र गए और वहाँ पे उन्होंने साक सत्रप्स को अपने नियंत्रण में ले लिया था और इन्होंने दो बार चाइनीज़ से युद्ध किया था, लेकिन फर्स्ट बैटल में वो चाइनीज़ से हार चुके थे, लेकिन सेकंड वॉर, वॉर में उन्होंने जीत हासिल करी और काशगार, यरकंद, खोटान जैसी जगहों को साथ ही साथ सेंट्रल पार्ट, सेंट्रल एशिया के काफ़ी पार्ट्स को उन्होंने कंक्वेयर कर लिया था। और ही also created a new capital that is Peshawar. इसको पुरुषापुरम भी कहा जाता है। ठीक, कनिष्क बुद्धिज़्म से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हुए थे, ये इनके प्रिंसिपल्स से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए थे और इसीलिए उन्होंने फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल ऑर्गेनाइज करी थी कश्मीर में। थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल को किसने ऑर्गेनाइज किया था? यस, अशोका ने। कहाँ? पाटलिपुत्र में। ठीक है, तो बहुत ही फेमस बुद्धिस्ट फिलोसफर थे जिन्होंने इस बुद्धिस्ट काउंसिल में पार्ट लिया था, वो थे वसुपांडु, अश्वघोष और नागार्जुन। इन्होंने कुछ बुक्स लिखी थी, आइए जानते हैं कौन सी किताबें इन लोगों ने लिखी थी। तो जो अश्वघोष थे ये एक महायान बुद्धिस्ट स्कॉलर थे और इन्होंने संस्कृत में बुद्ध चरित्र और सूत्र लंकर को लिखा था। महाविभाषा को कंपाइल किया था वसुमित्र ने और क्योंकि नागार्जुन एक बुद्धिस्ट फिलोसफर थे, इन्होंने फिलॉसफी में एक बुक लिखी थी।
चारक एक बहुत ही फेमस फिजिशियन और जो एक ग्रेट बिल्डर थे अजिल असिम, ये थे कनिष्क के एम्पायर के ही टाइम पे थे ये लोग, ठीक है। अब ये तो बात करी हमने बुद्धिस्ट फिलोसफर की जिन्होंने फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल को ज्वाइन किया था। हमने जैनिज्म और बुद्धिज़्म वाले चैप्टर में देखा था कि एंड के बुद्धिज़्म जैसे जैसे हिंदू रिलीजन का रीगेन हो रहा था तो उस वक्त बुद्धिज़्म दो पार्ट्स में बढ़ गया था, महायान और हिनायन में। तो ये वही टाइम था जब बुद्धिज़्म स्प्लिट हुआ था महायान और हिनायन में, एंड महायान जो है इसी काउंसिल में, फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल में ओरिजिनेट हुआ था, ठीक है। काफ़ी सारे बुद्धिस्ट जो संन्यासी थे उनको तिब्बत और चाइना तक भेजा गया था बुद्धिज्म को, बुद्धिस्ट को या यूँ कहें महायान को स्प्रेड करने के लिए। महायान क्या, कौन लोग थे जो कि बुद्धा की पूजा करते थे, और हिनायान कौन थे जो कि बुद्धिस्ट प्रिंसिपल्स को माना करते थे। और महायान आइडल वर्शिप भी करते थे, जबकि हिनायान आइडल वर्शिप पे भरोसा नहीं करते थे। आपने बुद्धिज़्म और जैनिज़्म वाले चैप्टर में गांधार आर्ट के बारे में पढ़ा था। तो ये आर्ट में क्या होता है, इंडो और ग्रीक स्टाइल को मिक्स करके स्टैचूज़ बनते हैं। तो गांधार आर्ट बुद्धिज़्म से ही रिलेटेड है। कनिष्क को अशोका टू कहा जाता था बिकॉज़ इनका जो इन्वॉल्वमेंट था बुद्धिज़्म को स्प्रेड करने में वो अशोका के जितना ही था। मतलब ये काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस थे बुद्धिज़्म रिलीजन से और ये चाहते थे कि बुद्धिज़्म का जो प्रचार है वो वर्ल्ड वाइड में हो। कनिष्क का रूल जब ख़त्म हो गया था तो उसी वक्त कहा जाता है कि साक एरा की स्टार्टिंग थी, साक एरा का बिगनिंग था। और इसी के साथ साथ कनिष्क के डिक्लाइन के साथ साथ कुषाण एम्पायर का डिक्लाइन भी हो चुका था। अब बात करते हैं गुप्त एम्पायर की। तो कुषान्स के बाद जो नेक्स्ट एम्पायर था जिसने नॉर्थ इंडिया में रूल किया था वो था गुप्तास का। इनका भी जो कैपिटल था वो पाटलिपुत्र में ही था। तो चंद्रगुप्त वन गुप्तास के पहले इम्पॉर्टेंट किंग थे, ठीक है, इम्पॉर्टेंट किंग, ओके। तो जब चंद्रगुप्त वन ने राजगद्दी संभाली तो उस वक्त को बिगनिंग ऑफ गुप्तास एरा भी कहा जाता है। गुप्तास के विक्ट्रीज़ के बारे में हमें पता चलता है। काफ़ी जो इंस्क्रिप्शन वगैरह लिखे हैं उनसे हमें इनकी विक्ट्रीज़ के बारे में पता चलता है। चंद्रगुप्त वन के बाद रूल किया था समुद्रगुप्त ने और इलाहाबाद इंस्क्रिप्शंस में लिखा है कि गुप्ता का जो एम्पायर है वो एक्सटेंड कर गया था बंगाल बंगाल से इंडस रिवर तक और इंडस का जो इलाका था वहाँ तक और हिमालयाज से विंध्यास तक। आप देख सकते हो हिमालयाज कहाँ नॉर्थ में है और विंध्यास मध्य प्रदेश में, तो वहाँ से लेके सेंट्रल तक इनका जो एक्सपांशन है वो हो चुका था। और इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन में गुप्तास के कंक्वेर के बारे में, कंक्वेस्ट के बारे में काफ़ी कुछ लिखा है कि इन्होंने नाइन नॉर्थ इंडियन किंग्स को और ग्यारह रिपब्लिकन्स को, साथ ही साथ बारह साउथ इंडियन किंग्स को हराया था। ठीक है, तो समुद्रगुप्त के बाद जो नेक्स्ट राजा थे वो थे चंद्रगुप्त टू और ये काफ़ी फेमस राजा थे। इन्होंने साकास को हराया था और उज्जैन में कैप्चर किया था। गुप्तास के एरा को गोल्डन एज कहा जाता है क्योंकि इस वक्त जैसे जो एपिक्स थे, जो इम्पोर्टेंट एपिक्स है हमारे, जैसे रामायण, महाभारत, अट्ठारह पुराण, पंचतंत्रियाज, ये सारे के सारे गुप्तास के पीरियड पे ही कंपाइल हुए थे। साथ ही साथ जैसे आर्यभट्ट, वराहमिहिरा जैसे जो फेमस लोग हैं, फेमस फिजिशियन जैसे सारागार, सुसुरुदर, धन्वंतरी, जिन्होंने काफ़ी अच्छे इन्वेंशंस किए थे, ये सारे गुप्ता एज को बिलोंग करते हैं। अगर आप गुप्ता एज के मेटल आर्ट के बारे में बात करें तो वो भी उस वक्त काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। पंद्रह सौ साल पुराना जो स्पेसिमेन है, जो आयरन पिलर है मेहरौली का, वो भी गुप्ता के एज पे ही बना था। तो आप देख सकते हैं कि उस वक्त मेटल आर्ट काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड कर चुका था। Nalanda university was also founded by Kumar Gupta. ठीक है, लेकिन इस वक्त जो कास्ट सिस्टम था वो काफ़ी ज़्यादा वर्स था, बहुत ज़्यादा ख़राब था कास्ट सिस्टम, बहुत ज़्यादा हो चुका था। साथ ही साथ जो सेक्रीफाइसेस हैं, जो बलि देने की प्रथा अशोका ने ख़त्म करवा दी थी, वो इस वक्त में काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी थी। ठीक है, वो फिर से स्टार्ट हो गई थी। शिव, शक्ति, विष्णु जैसे भगवानों की पूजा करी जाती थी गुप्तास के पीरियड पे और साथ ही साथ इनके लिए टेम्पल्स वगैरह भी बनने शुरू हो गए थे। ठीक है, सो इसी वजह से गुप्ता के जो का जो पीरियड है उसको गोल्डन एज कहा जाता है।
गुप्त एम्पायर के डिक्लाइन हुआ था due to the invasion of Pushyamitra और हुन्स। अब बात करते हैं हर्ष डायनेस्टी की। तो थानेश्वर के जो राजा थे वो थे हर्षवर्धन और 606 AD to 647 AD तक इन्होंने रूल किया था और मोस्टली इन्होंने इंडिया के नॉर्दर्न पार्ट में ही रूल किया था। इनकी जो, इनका जो युद्ध है वो शशांका के साथ काफ़ी लंबे समय तक चला था और लास्ट में इन्होंने बंगाल के किंगडम को एनेक्स कर लिया था। अपनी सिस्टर के रिक्वेस्ट पे ये कन्नौज के राजा भी बने, लेकिन बाद में इन्होंने कन्नौज को अपना कैपिटल बना लिया था। इन्होंने मालवा, सिंध और उड़ीसा जैसे किंगडम्स को भी एनेक्स कर लिया था। हर्ष बुद्धिज़्म को बहुत ज़्यादा मानते थे और इसीलिए इन्होंने कुछ रिलीजियस काउंसिल्स को भी हेल्ड किया था कन्नौज और प्रयाग में, और काउंसिल के एंड के बाद इन्होंने अपनी सारा जो उनका वेल्थ था वो सन्यासियों में, स्कॉलर्स में और आम जनता में बांट दिया था। नालंदा यूनिवर्सिटी को जो लाइमलाइट मिली थी वो हर्ष के रूल के दौरान ही मिली थी और यहाँ नालंदा यूनिवर्सिटी में इंडियंस के साथ साथ फॉरेनर्स भी पढ़ने आते थे। हर्ष के एक मिनिस्टर हुआ करते थे बाण, तो ये संस्कृत स्कॉलर थे और इन्होंने लिखा था हर्ष चरित्र को। हर्ष खुद एक स्कॉलर थे और इन्होंने नागनंदा, रत्नावली और प्रियदर्शिका जैसी किताबों को लिखा था। हर्ष का जो अंपायर था वो लास्ट अंपायर था जिसने नॉर्थ इंडिया में रूल किया था before the Islamic conquest. So this was all about chapter fifth and sixth. So if you like the lesson, please hit the like button, share and subscribe. And thank you for watching.